Hello everyone and welcome back to Apni Kaksha. और मैं हर्ष शर्मा जो आपको पढ़ाने वाला हूँ class 12 python. पिछले चैप्टर में हमने स्ट्रिंग के काफ़ी सारे हमने Functions देखे थे, अब कुछ और नए Functions देख लेते हैं, बट ये थोड़े से डिफरेंट हैं। एक फंक्शन है हमारा जॉइन फंक्शन। जॉइन फंक्शन क्या करता है, इसके अंदर मेरे को एक स्ट्रिंग पहले देनी पड़ती है, फिर डॉट, फिर मेरे को एक स्ट्रिंग बाद में पैरामीटर में देनी पड़ती है। तो ये क्या करता है, जो पहली वाली स्ट्रिंग है उसके हर करेक्टर के बाद दूसरी वाली स्ट्रिंग जोड़ देगा। जैसे हमारा आगे देख लेते हैं, एक स्ट्रिंग ये है, एक स्ट्रिंग ये है। तो अगर इसके अंदर देखें तो ये क्या करेगा, जे आई के जे के आगे पहले ए ओ जोड़ देगा, फिर आई के आगे ए ओ जोड़ देगा। मतलब जो भी पहली स्ट्रिंग होगी उसके हर करेक्टर के बाद ही दूसरी वाली पूरी स्ट्रिंग जोड़ता जाएगा। ठीक है, सेकंड वाला फंक्शन क्या है हमारा, स्ट्रिंग स्प्लिट। स्प्लिट नाम से पता चल रहा है दो पार्ट में तोड़ने का। तो ये क्या करेगा, जो पहली वाली स्ट्रिंग है उसको स्प्लिट कर देगा आफ्टर ईच स्ट्रिंग या करेक्टर जो भी हम इसके अंदर देंगे। अब जैसे हमारा एक एजेंट विनोद यहाँ पर लिखा हुआ है, अब मैं इसको स्प्लिट करा रहा हूँ एन से। तो ये क्या करेगा, जब भी स्ट्रिंग के अंदर एन आएगा ना, ये स्ट्रिंग को स्प्लिट कर देगा। स्प्लिट करके हमें एक नई लिस्ट दे देगा। तो कैसे होगा ये, जैसे ए जी ई, ई के बाद हमारा एन आ गया, तो ये ए जी ई को एक एलिमेंट बना देगा। ए जी हमारा एलिमेंट बन गया। एन से स्प्लिट करना है, एन को ये खा जाएगा, फिर उसके आगे जो है उसको एक एलिमेंट बना देगा। यानी अब क्या आ रहा है, एन तो गया, टी स्पेस बी आई, एक और आई आया, एक और एन आया, फिर से स्प्लिट कर देगा। फिर अगला क्या बनेगा, एन हटा के ओ डी, लिस्ट खत्म। तो ये क्या करेगा, जहाँ जहाँ भी एन होगा वहाँ से हमारी स्ट्रिंग को ऐसे स्प्लिट कर देगा टुकड़ों में और एन वहाँ से गायब हो जाएगा। या फिर अगर मैं यहीं पे आपको दिखाऊँ, अगर मैं यहाँ से एन हटा दूँ और इसको एक ब्रैकेट दे दूँ, अगर मैं यहाँ से एन हटा दूँ और इसको एक ब्रैकेट दे दूँ, तो हमारी स्ट्रिंग कैसी बनी, इसके अंदर तीन एलिमेंट बने, ए जी E, T space B I और ओ डी। तो वही हमारी लिस्ट इसके अंदर बन के आ गई। स्प्लिट फंक्शन ऐसे वर्क करता है। रिप्लेस फंक्शन कैसे वर्क करता है, इसके अंदर भी पहले एक स्ट्रिंग देनी पड़ती है, फिर उसके बाद हमें दो स्ट्रिंग्स देनी पड़ती हैं। तो ये क्या करता है, एस टी आर के अंदर हर एस टी आर वन को एस टी आर टू से रिप्लेस कर देगा। ये थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए होंगे, बट एग्जाम्पल से समझ आ जाएगा। यहाँ पर एक सेंटेंस लिखा हुआ है हेलो एवरी वन, इसका मतलब क्या है, आगे देखो क्या लिखा है, रिप्लेस ए कॉमा ई, यानी ये हर ए को ई से रिप्लेस कर देगा। तो इसके अंदर देखो कहाँ का ए है, यहाँ पर ए है, यहाँ पर ए है, यहाँ पर ए है, यहाँ पर ए है, सबको ई से रिप्लेस कर देगा और हमारा सेंटेंस बन जाएगा जो हमें प्रॉपर बनाना था, हेलो एवरीवन। ठीक है, तो रिप्लेस फंक्शन हमारा ऐसे वर्क करता है। तो ये तीन फंक्शन है। अब इसमें कंफ्यूज मत हो जाना कि पहले वाला दूसरे वाला क्या करता है, इसको इसलिए अच्छे से रिमेंबर करना, इसलिए एक ही पेज के अंदर मैंने समराइज कर दिया है। नोट क्या करना है, ये जो फंक्शन है ये वैल्यू को रिटर्न करते हैं। ठीक है, इससे जो भी होगा, जो ये बना है ये रिटर्न होगा, तो इसको मेरे को कहीं स्टोर कराना पड़ेगा, इसको डायरेक्ट प्रिंट कराना पड़ेगा। सिमिलरली तीनों के तीनों वैल्यूज़ को रिटर्न करते हैं, डायरेक्ट ही चेंज नहीं करते। अब स्ट्रिंग मॉड्यूल के अंदर देख लेते हैं और क्या होता है। अब इसके अंदर थोड़े से ईजी वाले देख लेते हैं। इंपोर्ट मैंने स्ट्रिंग कराई, एस्काई लेटर्स। अब अगेन ये नहीं करना कि मेरे को सारे याद करने पड़ेंगे, ठीक है, नाम से पता चल रहा है कौन क्या करता है। एस्काई लेटर्स क्या है, return the string containing all ASCII letters, यानी एस्काई लेटर्स कितने होते हैं, ए से लेकर जेड तक होते हैं, ये हमारे सारे एक स्ट्रिंग दे देगा, हमें रिटर्न कर देगा, तो उसको हम प्रिंट कर सकते हैं, किसी में स्टोर कर सकते हैं। लोअर स्पेस क्या करेगा, सारी की सारी लोअर एस्काई वैल्यूज़ हमें दे देगा, ठीक है। ये क्या करेगा, ये कैपिटल वाली भी देगा, स्मॉल वाली भी देगा, ये हमें खाली स्मॉल वाली देगा ए से लेकर जेड तक। अपर स्पेस वाली हमें खाली अपर केस वाली देगा ए से जेड तक। डिजिट्स क्या करेगा, हमें सारे डिजिट्स दे देगा पाइथन में जीरो से नाइन तक। हेक्स डिजिट्स क्या करेगा, जितने भी हेक्साडेसिमल डिजिट्स है पाइथन के अंदर उसकी स्ट्रिंग दे देगा। ऑक्ट डिजिट्स ऑक्टल डिजिट्स दे देगा। पंक्चुएशन क्या करेगा, सारे के सारे जितने भी पंक्चुएटर्स होते हैं वो हमें एक स्ट्रिंग के अंदर दे देगा, ठीक है। तो एक स्ट्रिंग बना के दे देगा हमें। अब ये कब काम आती है, जब मान लो हमें कुछ चेक करना होता है कि कोई भी लिस्ट है या कुछ भी है उसके अंदर अल्फ़ाबेट है कि नहीं, तो हम क्या कर सकते हैं, एक नई स्ट्रिंग बना लेते हैं अपनी जिसके अंदर सारे एस्काई वैल्यू हो। तो उसके अंदर मैनुअली डालने की जगह मैं डायरेक्ट एस्काई लेटर से उसके अंदर सारे वैल्यू डाल लेता हूँ। अब मैं इसमें से कंपेयर कर सकता हूँ कि इसके अंदर है या नहीं। अब ये क्या कर रहा हूँ मैं यहाँ पर कंपेयर, ये बेसिकली मैं इज़ अल्फ़ा चेक कर रहा हूँ। इज़ अल्फ़ा कैसे वर्क करता होगा आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। जो भी हमें चेक करनी है उसको सारे के सारे एस्काई लेटर से कंपेयर करता होगा, ठीक है। सो ईजी है, नाम से पता चल रहा है सारे रिटर्न स्ट्रिंग करेंगे। तो यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग फंक्शन और है कैप वर्ड्स। ये क्या करता है, जो भी हमारी स्ट्रिंग होती है ना उस स्ट्रिंग के हर फर्स्ट वर्ड को कैपिटल कर देता है, ठीक है। जो भी स्ट्रिंग है उसके हर फर्स्ट वर्ड को कैपिटल करता जाएगा। और ये क्या करता है, works on white spaces and reduces spaces to one, यानी कि स्ट्रिंग के अंदर जहाँ भी एक्स्ट्रा स्पेसेस होते हैं ना वाइट स्पेसेस, उनको ये सबको वन के इक्वल कर देता है। मतलब कि जैसे अगर लिखा हुआ है हेलो और इसके आगे अगर स्मॉल से लिखा हुआ है कुछ हेलो पाइथन, ठीक है, अगर ऐसा कुछ लिखा है तो ये जो एक्स्ट्रा स्पेसेस हैं सबसे पहले उन सबको वन तक रिड्यूस कर देगा और जो इनके फर्स्ट लेटर्स हैं इनको कैपिटल कर देगा। तो ये कुछ ऐसा दिखने लगेगा, हेलो पाइथन हाउ, सबके स्पेसेस को वन तक ले आएगा और कैपिटल कर देगा। तो ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग फंक्शन है। अब इसके अंदर हमें एक सेपरेटर भी देना होता है। सेपरेटर कैसे वर्क करता है, बाय डिफॉल्ट तो ये नन है इसलिए वाइट स्पेसेस पे वर्क करता है और फर्स्ट लेटर शो कर देता है। अगर मैं कुछ सेपरेटर दे देता हूँ तो जैसे कि हम इसको मान लेते हैं हमारी एक स्ट्रिंग है, अगर ये हमारी स्ट्रिंग है और इसके अंदर मैं सेपरेटर दे देता हूँ इसको आर, तब ये कैसे वर्क करेगा, ये हर आर के हिसाब से कैपिटलाइज स्टार्ट करना स्टार्ट कर देगा। जो ये स्ट्रिंग में चलेगा, जैसे पहला आर दिखा तो इसके अगले वर्ड को ये कैपिटलाइज कर देगा, फिर एक और आर दिखा तो इसके अगले वर्ड को कैपिटलाइज कर देगा, फिर आर दिखा इसके अगले वर्ड को कैपिटलाइज कर देगा, ठीक है। और अगर इसमें कुछ नहीं दूंगा तो फिर ये वाइट स्पेसेस पे काम करेगा पहले की तरह और उनको रिड्यूस कर देगा वन तक। अभी हमारा कैप वर्ड है, ये वर्क कैसे करता है, बेसिकली थ्री स्टेप्स में वर्क करता है। सबसे पहले तो स्ट्रिंग को स्प्लिट करता है जो भी हमने सेपरेटर दिया उससे। तो जैसे अगर मैं इसको आर देता हूँ तो पहले ये उसको स्प्लिट करेगा, फिर जो भी वर्ड है उसको कैपिटलाइज करेगा और फिर वापस स्ट्रिंग्स को ज्वाइन कर देगा। मतलब ये इसकी वर्किंग है बेसिकली दिखाने की कि ये कैप्स वर्ड्स कैसे थ्री स्टेप्स में वर्क करता है। अब हमने मॉड्यूल्स पढ़ लिया, क्या होता है मॉड्यूल्स में Functions होते हैं, ठीक है। जितने भी एक टाइप के Functions हैं उन सबको हम एक मॉड्यूल में दे देते हैं और उस मॉड्यूल को कुछ नाम दे देते हैं। लेकिन अगर बहुत सारे मॉड्यूल्स इकट्ठे हो जाएं तो हमारा बना देते हैं पूरा का पूरा पैकेज। पैकेज का होता है collection of modules under the same name space, scope implementation. अभी आगे समझ जाओगे कैसे नेम स्पेस वर्क कर रहा है। इन अ सिंगल डायरेक्टरी, ठीक है, एक ही डायरेक्टरी के अंदर जैसे Computer Science है इसके अंदर हमने बहुत सारे या फिर मल्टीपल मॉड्यूल्स डाल दिए तो हमारा एक पैकेज बन गया। तो ये Computer Science एक पैकेज बन गया। बट इसके अंदर देखोगे ये एक फोल्डर है, इसके अंदर हमारे तीन मॉड्यूल्स हैं, ठीक है, लेकिन ये जस्ट एक कलेक्शन ऑफ मॉड्यूल्स है। बट अगर एक फोल्डर के अंदर तीन मॉड्यूल्स हैं और एक चौथा मॉड्यूल है जो है हमारा इनिट पाई, ये इनिशियल वाला पाई होना ज़रूरी है क्योंकि अगर ये नहीं होगा तो ये हमारा पैकेज नहीं बनेगा। तो अगर इनिट पाई है और उसके अंदर काफ़ी मॉड्यूल्स हैं और ये एक डायरेक्टरी के अंदर है, ठीक है, सेम नेम स्पेस के अंदर है, तो ये हमारा एक पैकेज बन जाएगा। तो पैकेज क्या होता है? Collection of modules under same name space और उनके अंदर एक इनिट पाई वाली फाइल होनी चाहिए, आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये जस्ट कलेक्शन ऑफ मॉड्यूल्स है और ये हमारा एक पैकेज है। अब हमारे पास तीन टर्म्स आ गई हैं, एक पैकेज आ गया, एक मॉड्यूल आ गया और एक लाइब्रेरी आ गया। काफ़ी लोग लाइब्रेरी और पैकेजेस में कंफ्यूज रहते हैं और इनको सेम मान के चलते हैं। तो एक बहुत ही तगड़ा एग्जाम्पल ले आया हूँ मैं आपके लिए लाइब्रेरी और पैकेज का, ठीक है। तो एकदम क्लियर हो जाएगा इससे कि क्या होता है लाइब्रेरी और क्या होता है पैकेज। तो लाइब्रेरी क्या होता है? लाइब्रेरी होता है कलेक्शन ऑफ पैकेज। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो फंक्शन अगर हमारे चैप्टर्स हैं तो मॉड्यूल हमारी पूरी की पूरी बुक है, यानी कि एक मॉड्यूल में बहुत सारे फंक्शन होते हैं। और अगर मॉड्यूल हमारी बुक है तो पैकेज हमारा पूरा शेल्फ है जिसके अंदर एक ही टाइप की अलग अलग बुक्स होती हैं, ठीक है। शेल्फ होता है जैसे हमारा कंप्यूटर का अलग शेल्फ है, साइंस का अलग शेल्फ है, और उसमें सारी की सारी एक ही टाइप की बुक्स होती हैं। और अगर पैकेज एक शेल्फ है जिसके अंदर एक ही टाइप की बुक्स हैं तो लाइब्रेरी हमारी है पूरी की पूरी लाइब्रेरी जिसके अंदर की बहुत सारे शेल्फ रखे हुए हैं। आई होप इसके बाद आपको क्लियर हो गया होगा कि इन सब में क्या डिफरेंस है, ठीक है। Module basically collection of functions है, पैकेज कलेक्शन ऑफ मॉड्यूल्स है और लाइब्रेरी कलेक्शन ऑफ पैकेजेस है। बट मॉड्यूल के अंदर क्या होते हैं, एक कैटेगरी के सारे फंक्शंस होते हैं, ठीक है। अब थोड़े इकट्ठे मॉड्यूल्स को अगर हम एक ही पैकेज के अंदर डाल दें सेम नेम स्पेस के अंदर तो पैकेज बन जाता है, और काफ़ी सारे पैकेज जब एक ही डायरेक्टरी में तो हमारी लाइब्रेरी बन जाते हैं। तो जैसे ये देख सकते हो यहाँ पर हमारे दो पैकेजेस हैं और ये पूरी हमारी एक लाइब्रेरी बन गई। Library is collection of packages. और कंसेप्चुअली देखो तो लाइब्रेरी और पैकेज सेम है क्योंकि दोनों के अंदर एट दी एंड बुक्स ही होती हैं और बुक के अंदर हमारे फिर फंक्शंस निकल के आते हैं। तो इसलिए कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसके अंदर भी वही पैकेज है, इसके अंदर इसके अंदर भी मॉड्यूल है, इसके अंदर भी मॉड्यूल है, तो दोनों सेम होंगे, बट दोनों सेम नहीं है। टेक्निकली सेम है बट सेम नहीं है। अब थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं मॉड्यूल्स की। रैंडम तो हमने कर लिया, रैंडम ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मॉड्यूल में से भी एक क्वेश्चन आता है। तो find the output of the following program, इसका आउटपुट निकालना है। एक हमारा मॉड्यूल है, दूसरा मॉड्यूल है। अब मॉड्यूल ऐसे प्रोग्राम के अंदर डिफाइंड नहीं होंगे, ये आउटपुट के लिए उन्होंने आपको यहीं दे दिए, वैसे ही हमारे डायरेक्टरी के अंदर होते हैं। तो मॉड्यूल वन के अंदर हमें एक फंक्शन दे रखा है मॉडिफाई, और उसके अंदर जा रहा है एक पैरामीटर ए। अब एक लाइन लिखी हुई है b is equals to x into two for x in A. अब इससे कंफ्यूज मत हो जाना, कंफ्यूज ऐसे हो गए हो गए। ये करता क्या है, सबसे पहले इसमें देखो यहाँ पर क्या दिख रहा है, स्क्वायर ब्रैकेट्स। स्क्वायर ब्रैकेट्स किसके होते हैं, लिस्ट के होते हैं। तो ये एक हमारी लिस्ट बनेगी, कैसी बनेगी, लिस्ट का एलिमेंट है एक्स इंटू टू, और एक्स की वैल्यू नहीं पता, एक्स कहाँ चल रहा है, एक्स चल रहा है हमारे ए के अंदर, ठीक है। तो एक्स चलेगा ए के अंदर और इस लिस्ट का एलिमेंट बनता जाएगा एक्स इंटू टू। अभी देखते हैं कैसे होगा। प्रिंट बी, ये हो गया पहला फंक्शन, पहले मॉड्यूल का फंक्शन। अब दूसरे मॉड्यूल का फंक्शन क्या है, वो भी मॉडिफाई है, उसमें क्या है, b equals to x into x for x in A, यानी क्या करेगा, एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई कर देगा और इसकी वैल्यू कहाँ से आएगी, ए में चलते हुए आएगी, ठीक है। और एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई करता जाएगा और उसको बी में डालता जाएगा।
प्रिंट बी। अब क्या करा हमने, अब इन दोनों मॉड्यूल को हमने इंपोर्ट कराया, from module one import modify, from module two import modify. ये क्या हो गया भाई, दो दो मॉडिफाई बुला दिए एक ही प्रोग्राम के अंदर। तो क्या होगा, जो नया वाला मॉडिफाई है वो वर्क करेगा, पहले वाले को ओवर राइट कर देगा, ठीक है। तो मॉड्यूल टू का मॉडिफाई चलेगा, ठीक है, मॉड्यूल टू का मॉडिफाई चलेगा, इसको भूल जाओ। अब ये कैसे चल रहा है, ए है हमारा वन टू थ्री, अब वन टू थ्री गया इधर, वन टू थ्री। अब यहाँ पर क्या दिख रही है एक line, for x in A, यानी एक्स जो है वो वन टू थ्री में चल रहा है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ वन टू थ्री है हमारा ए। अब एक्स इसके अंदर चलेगा, तो एक्स चला पहले वन पे, बी इक्वल्स टू क्या है, एक्स इंटू एक्स, तो बी के अंदर गया वन इंटू वन, तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ बी कैसे चल रहा है, बी हमारा हो गया one into one that is one, ठीक है। अब एक्स बढ़ा अगले पे, एक्स गया हमारा टू पे, ठीक है। फॉर बी इज कितना है, एक्स इंटू एक्स, यानी टू इंटू टू फोर, ठीक है। अब एक्स गया आगे अगले पे थ्री पे, सो बी कितना है हमारा three into three that is nine, तो बी हमारा हो गया वन फोर नाइन। ये वाली आपको जो स्टेटमेंट है ये समझ आ गई होगी अब कैसे वर्क करती है, कभी ये आ जाए तो कंफ्यूज नहीं होना। तो जब ये सब हो जाए, बी हमारा बन जाए, उसके बाद हमें बी को करा देना है प्रिंट, तो बी को हम यहाँ पे प्रिंट कर देंगे तो आंसर हमारा वन फोर नाइन आ जाएगा, ठीक है। सिंपल था, ज़्यादा कुछ था नहीं, बट ये वाली स्टेटमेंट थोड़ी सी कंफ्यूजिंग होती है, तो आपको समझ आ गई। ये चीज़ याद रखनी है, जो भी मॉड्यूल बाद में आएगा, जो भी फंक्शन बाद में आएगा, जिनका सेम नेम है, वो ओवरराइट कर जाएगा पहले वाले को। अब एक क्वेश्चन देख लेते हैं, अगेन रैंडम का है, क्योंकि रैंडम से ही ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। कौन सा आउटपुट या आउटपुट्स पॉसिबल होंगे फॉर द फॉलोइंग कोड, और एन को लोएस्ट और हाईएस्ट वैल्यू क्या असाइन हो सकती है। भाई ये गलती बहुत बच्चे करते हैं, क्या गलती, पहला तो कर देते हैं पॉसिबल आउटपुट निकाल देते हैं, दूसरा क्वेश्चन करना ही भूल जाते हैं, ठीक है। ये मेरी आदत थी, मेरे टाइम पे मैं ये करना भूल जाता था, बट प्रैक्टिस के साथ आपको ये याद रखना पड़ेगा कि इनको करना है। तो प्रोग्राम पढ़ते हैं क्या है, एस क्या है, cbse ऑनलाइन, ठीक है। एन क्या है, रैंडम डॉट रैंडेंट जीरो से थ्री, ठीक है। एल है नाइन। वाइल, तो ये कुछ कंफ्यूजिंग सा है, इसको पढ़ो क्या है, while S of L, S of L मतलब एस ऑफ नाइन, ठीक है, is not equal to L, यानी जब तक S of nine, S of L जो है वो हमारा एल नहीं हो जाता, ये कंफ्यूज करने के लिए एल एल दिया है। प्रिंट करो S L plus S N plus A. अब इसको हम स्टेप बाय स्टेप चलाएंगे जब जाके हमें समझ आएगा। सबसे पहले क्या बोल रहे हैं, S of nine not equal to L, तो क्या S of nine not equal to L है? हाँ भाई, एस ऑफ नाइन एल के इक्वल नहीं है, तो ये लूप चलेगा। प्रिंट क्या करना है, S L plus S N plus hash. S L क्या है, एस नाइन, एस नाइन हमारा क्या है, zero one two three four five six seven eight nine, S nine हमारा ई, तो हमारा प्रिंट हो जाएगा ई, ई हमारा प्रिंट हो गया, ठीक है। Plus S of N, N कितना है हमारा, एन एक रैंडम इंटीजर है जीरो से थ्री के बीच में, तो क्या हो सकता है वो, यहीं पे लिख लो क्या हो सकता है, जीरो से थ्री के बीच में जीरो हो सकता है, वन हो सकता है और टू हो सकता है, थ्री नहीं होगा, ठीक है, याद है, जीरो वन और टू हो सकता है। तो एस ऑफ एन में क्या आ सकता है, या तो हमारा सी आ सकता है या बी आ सकता है, एस जीरो वन और टू में से। तो ई के आगे हमारे यहाँ पे हम तीनों लिख लेते हैं छोटे छोटे, ई सी, बी और एस में से कोई भी आ सकता है, ठीक है। तो यहीं से एक पॉसिबिलिटी तो हमें यहीं मिल जाएगी कि सेकंड ऑप्शन और थर्ड ऑप्शन तो होगा ही नहीं, क्योंकि स्टार्टिंग में हमेशा ई ही आ रहा है और यहाँ पे ई नहीं है, तो ये दोनों तो हमारे पहले ही गलत हो गए, तो इनको काट लेते हैं। ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। बाकी दो ऑप्शन में हमें दिख रहा है ई है, ठीक है, और एक ऑप्शन में आ रहा है हमारा ई एस और एक ऑप्शन में आ रहा है ई सी। चलो दोनों हो सकते हैं, ई सी भी हो सकता है, ई एस भी हो सकता है, दोनों पॉसिबल है। फिर आएगा हमारा हैश, हैश भी लगा देते हैं। फिर हमारा क्या हो रहा है, N is to N plus one, यानी जो एन की वैल्यू थी जीरो वन और टू, अब ये बढ़ के कितनी हो सकती हैं, वन टू और थ्री हो जाएंगी, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं वन टू और थ्री हो चुकी हैं ये। फिर हमारा क्या हो रहा है, L is to L minus one, यानी एल की वैल्यू हमारी एक से घट जाएगी, तो एल हमारा हो गया एट। अब लूप दोबारा चला, प्रिंट करना है S of L plus S of N plus hash. तो एस ऑफ एल कितना है, एस ऑफ एट, यानी कि एन, एस ऑफ एट हमारा एन है, तो इसके बाद हमारा प्रिंट होगा एन, ठीक है। उसके बाद क्या प्रिंट होगा, S of N, N S of N क्या है, वन टू थ्री में से कुछ भी हो सकता है। S of one two three, S of one क्या है बी, एस ऑफ टू क्या है एस, और एस ऑफ थ्री क्या है ई। तो बी एस और ई में से कोई भी आ सकता है, तो मैं तीनों लिख लेता हूँ, बी एस और ई में से कुछ भी आ सकता है। फिर आएगा हमारा है। तो एक बार ऑप्शन चेक करो, ऑप्शन में क्या दिख रहा है, फर्स्ट और सेकंड बचे थे, फर्स्ट और फोर्थ बचे थे, पहला तो सही था हैश, एन एन दोनों में है, ठीक है, ई और बी, ई भी आ सकता है बी भी आ सकता है, तो फिलहाल तो फर्स्ट और फोर्थ ठीक चल रहे हैं। दोबारा चेक करो अगले लूप पे, अगले लूप में क्या होगा, एल एन एक से बढ़ेगा, एल एक से घटेगा, तो एल हमारा हो गया सेवन और हमारी एन वाली वैल्यूज़ एक से बढ़ के टू थ्री और फोर हो जाएंगी, तो हो गया टू थ्री और फोर, ठीक है। अब हमारा क्या आएगा आउटपुट, इसके आगे लिख लेंगे हम यहाँ पर। प्रिंट करना है एस ऑफ एल, एल कितना है S of seven, S of seven कितना है आई, आई आ गया, ठीक है। फिर S of N, S of N में क्या आ सकता है, टू थ्री और फोर, टू थ्री और फोर क्या है हमारे, एस ई और ओ में से कोई भी आ सकता है, तो एस ई और ओ में से कुछ भी आ सकता है, और फिर एक हैश आएगा, ठीक है। लूप हमारा खत्म हो गया। अब जरा इसको कंपेयर करते हैं आउटपुट से, तो इतना तो दोनों का ठीक हो गया था, पहले वाले का भी दूसरे वाले का भी। आई ओ हैश, क्या आई ओ हैश आ सकता है? बिल्कुल आ सकता है। और दूसरा है I S hash, तो I S hash भी आ सकता है। तो यानी दोनों फर्स्ट और फोर्थ ऑप्शन दोनों ठीक है, ठीक है। अब पेपर में ऐसे मत करना कि जब आपने पहले देखा कि सेकंड और फोर्थ, सेकंड और थर्ड तो गलत है तो फर्स्ट और फोर्थ ही होंगे, हमें बिल्कुल एंड तक जाके चेक करके आना है कि मैच कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, ठीक है। पर यही है, मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू डालो, क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, क्या वो पॉसिबिलिटी ऑप्शन में है, बस आपका आंसर आ जाएगा। और इन्हीं की प्रैक्टिस करके जानी है ज़्यादा से ज़्यादा। अब अब दोबारा से हम छोड़ने वाले थे गलती से, हाईएस्ट वैल्यू क्या हो सकती है एन को और लोएस्ट वैल्यू क्या हो सकती है। तो नॉर्मली देखा जाए तो ज़ीरो से लेकर टू तक हो सकती है, बट पूरे प्रोग्राम में देखें, पूरे प्रोग्राम में मिनिमम वैल्यू गई थी ज़ीरो और मैक्सिमम वैल्यू हमारी कितनी गई है, फोर गई है, मैक्सिमम वैल्यू हो गई। तो ये दोनों लिख के आना। तो अगर बाय असाइनमेंट देखें तो ज़ीरो से टू हो सकती है, लेकिन प्रोग्राम के उससे देखें तो ज़ीरो टू फोर हो सकती है।
एक क्वेश्चन और है हमारा, ये तो यार काफ़ी बार आ चुका है इस टाइप का क्वेश्चन सेंटेंसेस वाला। इसमें क्या हो रहा है, क्या आउटपुट पॉसिबल हो सकता है, एक भी हो सकता है, एक से ज़्यादा भी हो सकता है। Specify the lowest and highest value, इसी टाइप के आते हैं, बता रहा हूँ। लोएस्ट और हाईएस्ट वैल्यू क्या हो सकती है पी की, ये बतानी है। रैंडम इंपोर्ट कराया, ठीक है, P to random rand int zero से थ्री, जीरो से थ्री में क्या क्या वैल्यू आ सकती है मेरे को बताने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, जीरो वन टू, ठीक है। अब मेरे को बताने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, अब आप अपने आप समझ सकते हो। यहाँ पर एक लिस्ट दे रखी है, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, चार एलिमेंट है इसके अंदर। आई को चलाया सी के अंदर, आई पहले इस पर जाएगा, फिर इस पर जाएगा, फिर इस पर जाएगा, फिर इस पर जाएगा। तो इसके बाद हमें एक नेस्टेड लूप की स्टेटमेंट दे रखी है for J in range one to P. अब पी हमारा जीरो वन टू में से कुछ भी हो सकता है, तो वन कॉमा जीरो में तो चलेगा नहीं, वन कॉमा वन में भी नहीं चलेगा, ये वन कॉमा टू में ही चल सकता है खाली, जो हमारा लूप है। तो वन कॉमा टू में एक बार चलेगा, और उस वक्त आई की वैल्यू कितनी है, आई की वैल्यू है स्टार्टिंग में तो अभी दिल्ली है, तो दिल्ली प्रिंट हो सकता है अगर हमारे पी की वैल्यू टू हो, तो हमारे एक बार दिल्ली प्रिंट हो सकता है। उसके बाद अब आई की वैल्यू बढ़ी और यहाँ पर एक अब खाली प्रिंट क्यों कराया, खाली प्रिंट कराया नेक्स्ट लाइन में आने के लिए, तो नेक्स्ट लाइन में आ गए। अब क्या हुआ, फॉर आई इन सी दोबारा चल रहा है, लेकिन आई अब मुंबई पे आ चुका है, मुंबई पे आए। अब पी, पी अगर टू हो गए जब ही चलेगा, वरना नहीं चलेगा। प्रिंट कराना है आई, और आई कितना है हमारा मुंबई, तो अब प्रिंट कर देगा ये मुंबई। उसके बाद अगेन नेक्स्ट लाइन में आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हमने खाली प्रिंट करा रखा है। फिर क्या हो रहा है, अब आई दोबारा बढ़ा, जे जब ही चलेगा जब पी की वैल्यू टू होगी, बाकी में चलेगा ही नहीं। और क्या प्रिंट होगा, चेन्नई, क्योंकि अब आई बढ़ के चेन्नई पे आ चुका है, तो हमने प्रिंट करा दिया चेन्नई, ये पे हम कर देते हैं चेन्नई। नेक्स्ट लाइन में आ जाएंगे इसके बाद, फिर आई बढ़ के कोलकाता पे आ जाएगा, और अगेन ये लूप जब भी चलेगा नेस्टेड वाला, जब पी की वैल्यू टू होगी, पी की वैल्यू टू पे भी एक ही बार चलता है, तो हमारा प्रिंट हो जाएगा कोलकाता। ठीक है, ये हमारा पॉसिबल आउटपुट है, ऐसा नहीं है यही आएगा, ये पॉसिबल है। और ये कब पॉसिबल है, जब पी की वैल्यू हमारी टू हो। जब पी की वैल्यू जीरो होगी तो कुछ आउटपुट नहीं आएगा, जब पी की वैल्यू वन होगी जब भी कुछ आउटपुट नहीं आएगा, जब पी की वैल्यू टू होगी जब एक आउटपुट आएगा, और वो एक आउटपुट भी यही होगा, और कोई आउटपुट पॉसिबल ही नहीं है। ठीक है, तो ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है, बस हमारा एक ही आउटपुट ठीक है, वो है हमारा थर्ड ऑप्शन। इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, लोएस्ट और हाईएस्ट वैल्यू बतानी है, पी को क्या मिल सकती है, तो लोएस्ट वैल्यू हो सकती है हमारी जीरो और हाईएस्ट वैल्यू हमारी हो सकती है टू। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन था, ज़्यादा नहीं। एक लास्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, हमें एक मॉड्यूल बनाना है। ठीक है, मॉड्यूल का नाम दे रखा है लेंथ कन्वर्टर डॉट पाई, उसके अंदर ये ये Functions डालने हैं हमें, चार फंक्शन, और क्या हो सकता है इसके अंदर हमें कांस्टेंट स्टोर करने हैं, वन माइल इक्वल टू ये और वन फीट इक्वल टू इस। तो हमें कांस्टेंट भी बता दी, हमें फंक्शन भी बता दिया, मॉड्यूल बनाना है। अब मॉड्यूल बनाते हैं ज़रा प्रोग्रामिंग के अंदर, तो let's start with the code. तो ये हमने देख लिया कि कैसे हमें पूरा मॉड्यूल बनाना है। ठीक है, मॉड्यूल बनाना आ गया, ये आपका प्रैक्टिकल में ही पूछा जा सकता है और पेपर में भी आता है। ठीक है, तो आपको फॉर्मेट याद होना चाहिए कैसे बनता है और प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करनी है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर से प्रीवियस ईयर सॉल्व करो, और नहीं तो हम आगे करेंगे ही अच्छे से दबा के, इतने भर भर के प्रीवियस ईयर सॉल्व करेंगे कि भाई मतलब रट जाएंगे क्वेश्चन आपको अच्छे से। ठीक है,
तो क्वेश्चन में बोला है कि हमें एक मॉड्यूल बनाना है और उसका नाम दे रखा है लेंथ कन्वर्टर डॉट पाई। उसके अंदर चार फंक्शन है हमारे कुछ कन्वर्जन के, और हमें दो कांस्टेंट वैल्यूज दे रखी हैं, वन माइल कुछ किलोमीटर में और वन फीट कुछ इंचेस में। तो मॉड्यूल बनाने का सबसे पहला हमें रूल क्या होता है, सबसे पहले हमें मॉड्यूल का नाम लिखना होता है कमेंट में। तो मैं लिख देता हूँ लेंथ कन्वर्टर डॉट पाई।
उसके बाद हमें डॉक्स्ट्रिंग लिखनी होती है कि हमारा मॉड्यूल किस काम का है। तो यहाँ पे लिख देते हैं conversion between units of lengths, ठीक है, ये हमारा हमारा मॉड्यूल करने वाला है। उसके बाद अब क्या करना है, मेरे को Functions डिफाइन करने हैं। तो यहाँ लिख देता हूँ Functions. अब Functions के अंदर मेरे चार फंक्शन है, तो चारों फंक्शन को मैं डिफाइन कर देता हूँ। डिफाइन माइल्स टू किलोमीटर, ठीक है, और इसी के नीचे मैं बाकी भी डिफाइन कर देता हूँ। अंदर का काम मैं इसके बाद में लिखता हूँ। के एम टू माइल्स। पेपर में आपको ऐसा नहीं करना जैसा मैं कर रहा हूँ, ये हम प्रोग्रामिंग में कर रहे हैं और समझ रहे हैं इसलिए मैं ऐसे कर रहा हूँ। पेपर में आपको लाइन बाय लाइन लिखना है। इंचेस, तो मैंने चारों फंक्शन यहाँ डिफाइन कर दिए। अब मेरे को क्या करना है, माइल्स टू किलोमीटर क्या करेगा, माइल्स को किलोमीटर में कन्वर्ट करेगा। तो इनको सबसे पहले एक नंबर चाहिए होगा जिसे इन्हें कन्वर्ट करना है। अब माइल को किलोमीटर में करने के लिए मैं किससे मल्टीप्लाई करूँगा, मेरे को कांस्टेंट वैल्यू दे रखी है one point six zero nine three four four, but ये वैल्यू मेरी कांस्टेंट में स्टोर होगी। तो सबसे नीचे जाके पहले मैं कॉन्स्टेंट्स लिख लेता हूँ। कॉन्स्टेंट्स यहाँ पे मैं पहले कमेंट दे दूंगा, फिर कांस्टेंट की वैल्यू स्टोर कर लेता हूँ। तो नाम दे देता हूँ जैसे एम टू के, ठीक है, एम टू के की वैल्यू मैंने कर दी one point six zero nine three four four, ठीक है, जो हमारी वैल्यू थी। सिमिलरली मैं क्या करता हूँ, एक एफ टू आई कर लेता हूँ हमारा फीट टू इंच वाले का। तो एफ टू आई को मैंने कर दिया ट्वेल्व इंचेस, यानी ट्वेल्व, ठीक है। अब हमारी ये दोनों कांस्टेंट वैल्यू आ गई। अब मैं कन्वर्ट कर सकता हूँ एन को किलोमीटर में। अब जैसे माइल्स टू किलोमीटर में करने के लिए मेरे को one point six zero nine three four four की जगह एम टू कैसे मल्टीप्लाई कर दूंगा। तो मैं रिटर्न कर देता हूँ क्या, एन इंटू एम टू के, ठीक है। और अब मेरे को यहाँ फंक्शन की भी डॉक्स्ट्रिंग देनी पड़ेगी कि फंक्शन क्या करता है। तो मैं लिख देता हूँ returns the length from mile, या फिर मैं लिख देता हूँ रिटर्न्स द. तो ये हमारे फर्स्ट फंक्शन की डॉक्स्ट्रिंग हो गई कि वो करता क्या है। सिमिलरली मैं बाकी सबके लिए भी कर सकता हूँ, जैसे मैं इसके अंदर भी अब इसकी डॉक्स्ट्रिंग दे देता हूँ, ये क्या करेगा, returns the converted length from kilometre to mile, ये किलोमीटर टू माइल करने वाला है, किलोमीटर टू माइल्स। अब इसको मैं कैसे करूँगा, इसके अंदर मेरे को क्या करना पड़ेगा, बस डिवाइड करना पड़ेगा। तो ये रिटर्न क्या करेगा, N divide by M two K, क्योंकि जब मैं माइल टू किलोमीटर करता हूँ तो मेरे को मल्टीप्लाई करना था वन पॉइंट सिक्स कुछ से, और जब मैं किलोमीटर टू माइल कर रहा हूँ तो मेरे को वन पॉइंट सिक्स कुछ से मेरे को उसे डिवाइड करना पड़ेगा। फीट टू इंचेज में भी एक डॉक्स्ट्रिंग आएगी, तो यहाँ लिख लेते हैं इसकी डॉक्स्ट्रिंग। ये क्या करेगा, returns the converted length from feet to inches, feets या फिर feet feet foot. So feet to inch convert करने के लिए मेरे को क्या करना पड़ता है, ट्वेल्व से मल्टीप्लाई, और नीचे मेरी कांस्टेंट में है ये वैल्यू एफ टू आई, तो मैं क्या करूँगा, return N into F two I, ठीक है। और एन इसमें मैं देना भूल गया, यहाँ पे और यहाँ पे। लास्ट वाला हमारा क्या, इंचेस टू फीट, इसकी भी एक डॉक्स्ट्रिंग होगी, returns length from inches to feet. Inches to feet करने के लिए क्या करना पड़ेगा, रिटर्न रिटर्न हमारा N divided by F two I. बस इतना करना था हमें। हमें बेसिक फॉर्मेट पे ध्यान रखना है। बेसिक फॉर्मेट क्या है, कमेंट्स में पहले आएगा जो भी हमारा सेक्शन है, मॉड्यूल का नाम, Functions, कॉन्स्टेंट्स, फिर हमारे मॉड्यूल की डॉक्स्ट्रिंग आएगी, फिर हमारे हर फंक्शन की एक डॉक्स्ट्रिंग आएगी, लास्ट में हमारे कॉन्स्टेंट्स आते हैं और हमने सारे फंक्शन बना दिए। तो ये सिंपल था। अब इसके अंदर हम एक चीज़ और क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हम लिख सकते हैं जैसे constant value of one mile in kilometre. Similarly मैं नीचे भी लिख सकता हूँ Constant value of one inch in feets. तो यहाँ पे हम ये ये क्लियर कर दिए कि हमारे कॉन्स्टेंट्स किस काम के हैं। तो मॉड्यूल बनाने में कुछ टफ नहीं होता, बहुत ईजी होता है। क्वेश्चन इसके कुछ ऐसे नहीं आएंगे, आपको कुछ सोचना पड़ेगा, कुछ फॉर्मूले लगाने पड़ेंगे। आपको इसके अंदर बस खाली फॉर्मेट याद होना चाहिए, फॉर्मेट याद होगा तो इसको बाकी आप इजीली कर ही लोगे, ठीक है।
तो इसके बाद हमारा चैप्टर हो चुका है पूरा कंप्लीट, ठीक है। लाइब्रेरी मॉड्यूल सारा समझ लिया, सारे डिफरेंस समझ लिए। सो, इतना था इस वीडियो के लिए। Thank you for watching, मिलता हूँ सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Till then eat well, sleep well and study well.